दो बुजुर्ग माँ बाप होते हैं, पिता का नाम होता है ईश्वर चंद और पत्नी का नाम होता है सावित्री देवी। दोनों ही घर से उदास मन से उदास चेहरे थे, अपने सामान को अटैची में भरते हैं और सामान को लेकर बाहर की तरफ निकल रहे होते हैं। तभी इतने में बेटा और बहू आ जाते हैं और उनके पाँव में पड़ जाते हैं और कहते हैं, माँ बाबूजी हमें माफ़ कर दो, हमारे साथ ऐसा जुल्म मत ढाओ। लेकिन अगले ही क्षण जो सास होती है उस बहू की, यानी कि सावित्री जो बुजुर्ग औरत है, वह कहती है कि हम तुम्हारे साथ कोई भी जुल्म नहीं ढा रहे हैं, यह तो तुम्हारे कर्म हैं। दरअसल दोस्तों, आखिर क्यों हुआ था यह मामला, इन दोनों बुजुर्गों की यहाँ पर पूरी डिटेल, पूरी जानकारी हम देने वाले हैं। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूँ सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, ईश्वर चंद नाम का एक बुजुर्ग रहा करता है, उसकी पत्नी सावित्री देवी, इनका एक बेटा है और बेटे की भी शादी हो चुकी है। अब बेटा बहू घर के अंदर हैं और जो ये ईश्वर चंद है, इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टी है, बहुत बड़ा मकान है जिसको इसने अपनी पूरी मेहनत से और लगन से पूरे जीवन भर कमा कर यह मकान खड़ा किया है। आज इनके पास जो भी धन दौलत है वो यही है। लेकिन बहुत खुश थे जब बेटे की शादी की थी। बेटे की शादी पर दोनों माँ बाप बड़े ही फूले नहीं समा रहे थे। इनको लग रहा था कि अब दुनिया की सारी खुशियाँ, सारी नेमतें इनके कदमों में आ गिरेंगी। शादी हो जाती है बड़े धूमधाम से। शादी होने के बाद इनके घर में एक नई नवेली बहू आती है। अब दोस्तों क्या होता है, बहू आकर के खूब इनकी सेवा करती है, लेकिन अब बहू को बच्चे भी हो जाते हैं। दो बच्चे थे, दोनों बेटे थे। समय गुजर जाता है। कुछ समय गुजरने के बाद बहू के चाल चलन कुछ बदलने लगते हैं और बेटे के भी हाव भाव बदलने लगते हैं माँ बाप के प्रति। अब क्या होता है दोस्तों, बात बात पर जो बहू होती है माँ बाप को टॉर्चर करने लगती है। कई बार तो बिना बात की बात पर भी वह अपनी सास को और अपने ससुर को डांट दिया करती है। एक बार क्या होता है, बहू पोछा लगा रही थी और पोछा लगाते लगाते एकदम जो उसका ससुर होता है ईश्वरचंद, वह बाहर से आया था और वह पोछा में पोछा लगे हुए फर्श में पैर रख देता है। एकदम से बहू झिल्ला कर पड़ती है और कहती है, तुम्हें दिखाई नहीं देता बाबूजी, मैं यहाँ पर पोछा लगा रही हूँ। अब दोस्तों यह देख करके जो ससुर होता है वह नीचे गर्दन करके अपने कमरे में चला जाता है और वहाँ पर उसकी पत्नी थी सावित्री, वह कहती है क्या हुआ, तो ससुर कहता है कुछ नहीं, तुम चाय बना लो अच्छी सी। अब दोस्तों कुछ समय गुजरता है। अब एक दिन क्या होता है, जो सास होती है फ्रिज में से कुछ ब्रेड रखे हुए थे उनको लेकर आती है चाय पीने के लिए, चाय बनाई थी। अब जो बहू होती है वह कहती है ये ब्रेड हमने बच्चों के लिए रखे हैं, तुम्हारा पेट ही नहीं भरता, हर चीज़ में अपना पंगा डल डालते हो, हर चीज़ में तुम्हें खाने के लिए अच्छा अच्छा चाहिए। इस बात को लेकर जो बहू होती है बुरी भली अपनी सास को सुना देती है। दोस्तों यह बात वह सास सहन नहीं कर पाती है, उसकी आंखों से आंसू टपकने लगते हैं और दूसरे ही क्षण वह बहू कहती है कि तुम बासी रोटी रखी है उनको नहीं खा सकती चाय के साथ।
अब जो सास होती है वह चुपचाप खाली हाथ अपने पति के कमरे में आ जाती है और पति कहता है, ईश्वर चंद क्या ब्रेड नहीं लेकर आई? सास कहती है कि बहू ने धमका दिया, कहा कि ये बच्चों के लिए ब्रेड रखे हैं और तुम इन्हें अभी से खा जाओगी, तुम्हारा पेट नहीं भरता अब यह बात सुन करके जो ससुर होता है वह कहता है, कोई बात नहीं, बच्चे हैं और बच्ची है, सुधर जाएगी समय के हिसाब से, जैसे उम्र बढ़ेगी तो इसको अकल भी आ जाएगी। सास चुप हो जाती है अपने पति के कहने पर। अब वह फिर से एक साथ रहने लगते हैं। जो बेटा होता है वह भी सीधे मुंह बात नहीं किया करता, दिन में ड्यूटी पर जाया करता है और शाम को जैसे वह आता है तो बहू के कमरे में सीधा घुस जाता है और अपने माँ बाप से सीधे मुंह बात भी नहीं किया करता है। इस तरह का माहौल इस घर में चला हुआ था। बाहर के लोग समझते थे कि इस घर का माहौल कितना शांत है और कितने अच्छी तरह से लोग रह रहे होंगे इस घर के अंदर, क्योंकि आलीशान घर था और बहुत पैसे लगाए हुए थे उस घर के अंदर और खूब बड़ी जगह में वह घर बनाया हुआ था। लेकिन बाहर वाले लोगों को क्या पता इस घर के अंदर आखिर क्या हो रहा है। अब दोस्तों इसी तरह से समय गुजरता रहता है। अब एक दिन क्या होता है, बहू अपने कपड़े धो रही थी घर के सारे बच्चों के कपड़े, अपने अपने पति के, तो जो सास के कपड़े होते हैं उनको बहू दूर फेंक देती है और कह देती है कि मुझसे नहीं धोए जाएंगे ये कपड़े, गंदे संदे इतने मैले कपड़े कर देते हो। अब यह बात सास को भी पता लगती है, ससुर को भी पता लगती है। तो ससुर अपनी पत्नी से यही कहता है, जो ईश्वर चंद होता है, सावित्री कपड़ों को उठा लाओ। सावित्री जाती है और चुपके से कपड़ों को उठा लाती है और ईश्वरचंद कहता है तुम इन्हें खुद धो लो। अब जो सावित्री अपने पति की बात माना करती थी तो अपने कपड़ों को वह खुद धोने लगती है, लेकिन उसकी आंखों से आंसू आ रहे थे, लेकिन वह कुछ भी अपने पति से कह नहीं रही थी। अब दोस्तों एक दिन क्या होता है, बहू कहती है तुम बहुत सारी चाय पीते हो, अब तुम दोपहर में चाय तुम्हें नहीं मिलेगी। जबकि दोपहर में ज़्यादातर बुज़ुर्गों को चाय पीने की आदत होती है, तीन चार बजे के आसपास बुज़ुर्ग चाय पिया करते हैं, लेकिन बहू ने अब दोपहर की चाय को भी बंद कर दिया था। यानी कि कुछ ज़्यादा ही अरमान बढ़ते जा रहे थे उस बहू के, क्योंकि सास ससुर उससे कुछ भी पलटकर जवाब नहीं दे रहे थे। तो उस बहू को लग रहा था कि यह तो मेरे अंडर में रहेंगे, मैं इनको जैसे चलाऊंगी ऐसे ही चलेंगे, ये तो मेरा राज है फ़िलहाल इस घर के अंदर। लेकिन उसको यह भी सोचना चाहिए था, उसके भी दो बच्चे हैं, वो जब बड़े होंगे और जब बहू बूढ़ी होगी तो यहाँ पर यह फिर से यही काम दोहराया जाएगा। लेकिन अभी बहू अपने मद में थी। अब बहू अपने सास ससुर की चाय को बंद कर देती है, जो दोपहर में चाय पी जाती है। अब इस बात को लेकर दोनों सास ससुर यानी कि बुढ़े बुढ़िया परेशान थे कि यार दोपहर को तो चाय पीने की हमें आदत है, अब कैसे होगा। अब सास का चाय पीने का बहुत मन कर रहा था। बहू अपने कमरे में सोई हुई थी दोपहर में। अब सास चुपके से जाती है और रसोई में जाकर वह चाय बनाने लगती है। चलो ये नहीं बनाएगी तो मैं खुद बना लेती हूँ। लेकिन बर्तनों की जैसे आवाज़ होती है तो बहू की आँख खुल जाती है। वह भाग करके रसोई में आती है और कहती है क्या कर रही हो तुम यहाँ पर?
तो सास कहती है, बेटी चाय बना रही थी, तुम्हारे बाबूजी को चाय पीने की आदत है, मुझे भी चाय की आदत है दोपहर में, इसलिए मैंने सोचा कि तुम्हें ना जगाऊं, मैं ही चाय बना लूँ। अगले क्षण बहू कहती है, मैंने तुमसे मना किया था ना, दोपहर की चाय अब घर में नहीं बनेगी। अब दोस्तों, वह अपनी सास से चाय का गिलास छीन लेती है और उसको नाली में डाल देती है और कह देती है, निकल जाओ मेरी रसोई से, आज के बाद इसमें पाँव मत रख देना। अब दोस्तों, सास बड़ी परेशान, हैरान, ये सारी बातें ससुर सुना करता था और वह सारी चीज़ों को सहन कर रहा था, झेल रहा था। लेकिन अब की बार सास बुरी तरह से रोती हुई उसके पास आती है और कहती है, क्या तुम मुझे मरवा ही डालोगे? ऐसे बहु बच्चे किसके होते हैं जो तुम सोच रहे हो कि बाहर आवाज़ ना निकालें, बेइज्जती हो जाएगी? ऐसी बहू किस काम की जिसने हमारा जीना दूभर कर रखा है, जीने भी नहीं दे रही है। अब ससुर भी समझ जाता है कि चाय का गिलास नाली में फेंका गया था और बुरी भली कही गई है सावित्री दे सावित्री से। अब जो ससुर होता है वह कहता है अपनी पत्नी सावित्री से, तुम चिंता मत करो, मैं कुछ ना कुछ करता हूँ। अब जो ससुर ईश्वरचंद होता है वह बाहर सोसाइटी में अपने दोस्त से मिलने के लिए जाता है, उसको पार्क में बुला लेता है। उसका एक दोस्त होता है जिसका नाम सुरेश था। उससे मिलकर वह कहता है, यार मैं तो बहुत परेशान हूँ, बेटा और बहू ने बहुत ज़्यादा परेशान हमें किया हुआ है, मतलब सांस भी नहीं ली जा रही है उस घर के अंदर, इतनी घुटन पैदा होती है। अब जो सुरेश था वह कहता है ईश्वरचंद से, यार तुमने बड़ी कमाल की बात कही, हमने तो यह मामला पहले ही सिलटा रखा है, अपने दो फ्लैट लिए हुए हैं सोसाइटी में बड़ी उस कॉलोनी के अंदर, और एक फ्लैट को हम किराए पर दे देते हैं पति पत्नी, और नीचे वाले फ्लैट में हम खुद रहते हैं। बहू बेटे कहीं जाओ, हमें उनसे कोई मतलब नहीं है और अच्छे से हमारा समय गुजर रहा है। अब ईश्वरचंद कहता है कि तुम ऐसा करो, मेरे इस घर को बिचवाओ और मुझे भी ऐसे फ्लैट दिलवाओ, मैं भी वहीं पर अपनी पत्नी को लेकर आराम से रहूँगा, इनसे पीछा छुड़ाना है। अब ईश्वरचंद कहता है कि तुम जो बिल्डर होता है उसको मेरा घर दिखा दो, लेकिन घर के अंदर मत लाना उसको, और मेरे बेटे बहू को पता नहीं लग जाना चाहिए। तो ईश्वरचंद का दोस्त सुरेश कहता है बिल्कुल पता नहीं लगेगा, दोस्ती किस बात का हूँ मैं। उसके बाद जो ससुर होता है वह अपने घर चला जाता है, लेकिन दरवाजे में जैसे ही घुसता है तो वही दोबारा मैटर, वह बहू पोछा लगा रही थी और उसका पाँव उस फर्श पर पड़ जाता है। फिर से बहू चिल्ला कर पड़ती है, बाबूजी कितनी बार कहा है तुम मेरे पोछा लगे हुए फर्श के ऊपर पाँव मत रखा करो, तुम्हें जब देखो जब देखो मेरी सफाई हुए फर्श पर पैर रख देते हो, तुम्हें इतनी भी अकल नहीं है। लेकिन दोस्तों अब की बार ससुर नीचे मुंह करके चुपचाप अपने कमरे में घुस जाता है। दस दिन गुजर जाते हैं। दस दिन गुजरने के बाद जो सुरेश है वह एक बिल्डर को लाता है और बाहर से ही उसका घर दिखा देता है और कीमत फ़ोन पर तय कर दी जाती है। ईश्वरचंद कीमत तय कर लेता है और अब जब पूरा काम धाम हो जाता है, पूरे डॉक्यूमेंट्स तैयार हो जाते हैं, बस ईश्वरचंद को साइन करने थे, तो वह बिल्डर को अपने घर बुला लेता है। घर पर सिर्फ बहू थी, बेटा ड्यूटी पर गया हुआ था। बिल्डर घर पर आ जाता है, उसका दोस्त भी घर पर आ गया था सुरेश। और अब बिल्डर घर को अंदर से जब देख रहा होता है तो बहू को कुछ शक होता है और वह अपने पति के पास फ़ोन करती है कि ये बुढ़े बुढ़िया न जाने क्या कर रहे हैं, तुम यहाँ पर आ जाओ। अब जो बेटा होता है इस ईश्वर चंद का, वह आने की तैयारी करने लगता है, लेकिन इतने में ही ईश्वर चंद उन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर साइन कर देता है और पैसे अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा लेता है। दोस्तों, अब इतने में ही बेटा आ जाता है और जो बिल्डर होते हैं वह घर को खरीद कर वहाँ से निकल जाते हैं। अब जो बुढ़े बुढ़िया हैं ईश्वर चंद और उसकी पत्नी सावित्री, सावित्री से ईश्वर चंद कहता है कि इस घर से हमारी कोई खास यादें तो जुड़ी नहीं है, हमने ही बनाया है, वैसे तो ये बहुत प्यारा लग रहा है, लेकिन क्या करें, तुम अपना जो भी ज़रूरी का सामान है ज़रूरत का, उसको अपने अटैची में डालो और चलो चलते हैं, क्योंकि फ्लैट भी का भी इंतज़ाम उसके दोस्त सुरेश ने कर दिया था। अब जैसे ही अटैची में सामान रखकर जाने लगते हैं तो बहू और बेटा पाँव में पड़ जाते हैं कि बाबूजी हमें माफ़ कर दो, लेकिन ईश्वरचंद और सावित्री कहती है तुम अपने मद में अब आराम से चूर रहना, कहीं रहना, हमारे लेके हमें कुछ तुमसे लेना देना नहीं है, हम अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से गुजारेंगे और तुम अपना जीवन अपने हिसाब से गुजारना। तो दोस्तों वो जो पति पत्नी है यानी कि बहू और बेटा हैं, रोते रह जाते हैं, लेकिन दोनों बुजुर्ग ईश्वर चंद और उसकी पत्नी सावित्री अपने नए फ्लैट में चले जाते हैं। एक फ्लैट उन्होंने किराए के लिए ले, ले रखा था, एक में वह खुद रह रहे थे। अब कुछ पैसे भी बच जाते हैं और ईश्वर चंद कहता है सावित्री से कि अगर मैं मर जाऊं तो मेरे अकाउंट में बहुत सारे पैसे हैं, उनसे तुम गुजारा कर लेना, लेकिन किसी बहू बेटे के पास मत जाना। अगर तुम पहले गुजर जाती हो तो मैं फिर अच्छे से अपने पैसे का यूज़ करूँगा और अपने बुढ़ापे को काटूंगा। तो दोस्तों इस तरह से वे दोनों बुजुर्ग अपने उस फ्लैट में रहने लगते हैं और बेटा और बहू दर दर की ठोकर खाने लगते हैं, किराए का मकान लेते हैं और उसमें अपना गुजर बसर करते हैं। तो इस तरह का काम यहाँ पर इन बुजुर्गों ने अपने बहू बेटे के साथ कर दिया, क्योंकि दोस्तों ऐसे कृत्य का इलाज यही होता है। अगर किसी के बहू बेटा इस तरह से परेशान कर रहे हैं तो माँ बाप के पास अगर कोई प्रॉपर्टी है तो उसको बेच करके कोई अपना नया आशियाना ढूंढ सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। अपने जीवन को घुट घुट कर जीने से अच्छा है आज़ादी की सांस ली जाए। ऐसे परिवार का भी क्या करोगे जो परिवार ढंग से जीने नहीं दे रहा है और मरने पर मजबूर कर दे, ऐसे परिवार से तो ना हो परिवार कोई तो अच्छा है। तो आप यहाँ पे जो भी कुछ कहना चाहते हैं अपनी राय इस कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला प्रोग्राम जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।